आप देख रहे हैं देश कवर 24 और आपके साथ मैं हुआ है आज देश में कुरोना महमारी के बीच संपन वर्ग के व्यक्ति ने समाज के हर गरीब वर्ग का सहारा बनने की कोशिश की है कुरोना काल में देश में हुई लॉकडाउन का सबसे जादा असर गरीब वर्ग पर पड़ा है ऐसे में देश के प्रधानमंत्री से लेकर राज्य सरकार तक ने मजदूरों को काम से बाहर ना करने का फर्मान भी जारी किया लेकिन इन तमाम प्रयासूं और घोषणाओं के बाद भी रीबा का जेपी सीमेंड फैक्टरी प्रबंधन क्रूर सासक बना हुआ है लागडाउन के बाद फैक्टरी खुलते ही प्रबंधन ने स्रम्कों को ना सिर्फ बाहर का रास्ता दिखा दिया बल्कि उनके पेट पर लात मारने का काम भी किया रीबा में संचालित जेपी सीमेंड फैक्टरी प्रबंधन के क्रूर रवई के कारण आज साड़े चार सो मजदूर बिरोजगार हो गए हैं जिसके चलते स्रम्कों का परिवार आज भूंको मरने की कगार परा गया है दरहसल आज रीबा में जेपी प्रबंधन द्वारा बाहर किये गए सैकडो सर्मिक कलेक्टरेट का रहले पहुँचे और कलेक्टर को चेतावनी भरा जापन पत्र सौपा है स्रम्कों का आरोप है कि प्रबंधन इतना क्रूर हो चुका है कि उसने ना सिर्फ सारे 400 मजदूरों को बाहर कर दिया बल्कि उसने अमानवियता की हधी पार कर दी है उन्होंने कहा कि फैक्टरी में काम करने वाली उन बिधवा महिलाओं को भी बाहर का रास्ता दिखा दिया गया है जिनके पती फैक्टरी में काम करते हुए अपनी जान तक गवा चुके है स्रमकों ने कहा कि प्रबंधन के खिलाब कई बार सासन प्रसासन को ग्यापन पत्र दिया गया लेकिन प्रबंधन की आंगे सासन से लेकर प्रसासन तक नतमस तक है स्रमको ने कहा कि आज हमारे दौरा कलेक्ट्रेट में आखरी और अंतिम ग्यापन पत्र सौपा जा रहा है जिसके बाद प्रबंधन के खिलाब अब उग्रांदोलन प्रदर्शन होगा जिसकी पूरी जिम्मेदारी सासन प्रसासन कियोगी दरसल जेपी प्रबंधन के इस रवाईय को देखते हुए ऐसा प्रतीत होता है कि वाकई यह प्रबंधन कितना क्रूर है सोचने वाली बात है कि जब देश में करोना काल के समय जिस प्रबंधन को गरीब मजदूरों की मदद करनी चाहिए वह उन्हें आज उनसे निवाला च्छिनने का काम कर रहा है ऐसे में सवाल उटता है कि आखिर कहां गए वह लोग जो खुद को गरीबों का मसीह मानते है आखिर क्यों इन गरीबों को नया दिलाने वह आंगे नहीं आ रहे है देखना होगा कि आखिर इन गरीबों की लड़ाई में कौन कौन साथ आता है देखिए इस संबंद में आप सारे लोगों को पता है कि पिछले चार महीने से जो है वो जेपी का जो कारखाना है वहाँ पर मजदूरों की समस्या चल रही है उन्होंने लागडाउन खतम होने के बाद से ये था कि सारे मजदूरों को काम पर रख लेंगे लगातार हम लोग कलेक्टर साब को और यहां के प्रसासन को वहां की इस्तिती से आउगत करा रहे हैं पर अभी तक उन्होंने जो है साड़े चार सो वरकर आज भी काम से बाहर है और आप सारे लोग देख रहे हैं कि सबसे जादा अमानवी जो कंपिनी की ओर से ब्योहर किया जा रहा है कि ये जो बिधवा महिलाएं हैं इनके पतियों ने उस कारखाने के अंदर सेवा देते हुए जिनकी मौत हो गई वो उसके आधार पर उन्हें कारखाने के अंदर नूखरी मिली है वो उनको चार-चार महिने से जो है ना तनखा मिल रही ना काम मिल रहा है ये इतना असंबेदन सील और क्रूर प्रवंधन है कि इन महिलाओं तक को काम पर नहीं रख रहा है इनकी सेल्डी के बारे में आप सुनेंगे तो और रास्चर्च करेंगे इनको किसी को आठ हजार मिलता है किसी को साथ हजार मिलता है परिवार चला रहे हैं इनको भी कमपीनी के अंदर नहीं रखा जा रहा है तो आज हम लोग कलक्टर साथ से यह कहने है वह तो लगातार यही कह रहा है प्रसासन के वह हम कोसिस कर रहे है आज तो हमने साफत और पर प्रसासन को इस बात के लिए कह दिया है कि यह दो तीन चार दिन के अंदर हमारे जो लोग बाहर है उन्हें आपने कार खाने के अंदर सबको अंदर नहीं रखवाया चाहे वो ठेका वरकर्स हो चाहे पर्मनेंट और जो लोग का इस्थानांतन किया जा रहा है टांसफर किया जा रहा है किसी का भूटान किया जा रहा, किसी का चुर्ट किया जा रहा, किसी का चुनार किया जा रहा तो ऐसी हालात में उनके टांसफर निरस्त किये जाए और ये सब चीजे नहीं होती तो हम तीन-चार दिन के बाद पूरे कार खाने के अंदर हरताल पे जाएंगे उससे कोई कानुन विवस्था किसी उत्वपन होती है उसके लिए प्रसासन जिम्मेदार होगा क्योंकि हम लोग लगातार सांती प्री तरीके से अनुसासी तरीके से यह चाहते हैं कि इनकी जो वाजिव मागे हैं मजदूरों की वाजिव मागों का समझ